ओम श्री गणेशा ये नमहां जैसरी सीताराम जैबाला जी माराज बक्तो बक्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा अनुभव जैसा कि हमने अक्सर सुना है कि प्रेत आत्माएं जब लोगों को लग जाती है तब उनके नेगटीब प्रभाव डालना शुरू कर देती हैं और उने धीरे धीरे वो mentally disturb कर देती हैं ऐसी एक सत्य घटना में आप लोगों के सामने लेकार आया हूँ अमित नाम के एक व्यक्ति हैं उन्ही की अनुभव जो कि उन्होंने मुझे बताया अमित बताते हैं कि वो अपने गाउं में खेती बाड़ी करते हैं जैसे कि उनके खेत अत्याधित हैं तो उनके पिताजी और अमित ये अपना खेती बाड़ी समालते हैं अभी कि अमित बताते हैं कि कुछ टाइम पहले वो अपने खेत की सिचाई ही कर रहे थे तब उनको कुछ अजीब सी गर्माट का एसास हुआ हाला कि बरसात का मौसम था धान की रोपाई हो रही थी उन्हें अजीब सी गर्माट महसूस हुई उसके बाद वो अपना सारा काम खत्म करने के बाद घर पर गए घर पर जाने के बाद उन्हें लगा कि उन्हें बुखार हो गया है जाते हैं अपने छोटे भाई के साथ दवा लेते हैं दवा लेने के बाद उन्हें घर पर आते हैं और दवा खाने के बाद बुखार जहां ठीक होना चाहिए बुखार वही जो temperature होता है वो बढ़ता चला गया अभी इनकी family वालों को लगा कि अमित को ये जो problem है वो कोई छोटी problem नहीं है शायद कुछ मतलब इन्हें अजीब सी एक बुखार का जो temperature था वो अचानक से बहुत ज़्यदा बढ़ने लगा ये लोग फिर कुछ अपने रिष्टदारों को बुलाते हैं गाड़ी की व्यवस्ता करवाते हैं और अमित को उसमें बढ़ा के शहर के बड़े अस्पताल में अमित पहुच चुके हैं डोक्टर ने उनकी जाचवाच लिखवा दी यह सब जाच कराही रही होते हैं ताकि मतलब अमीद के लिए जाच करवाने ही जाने वाले थे तबी अमीद बोलता है कि मैं जैसे मरा हूँ वैसे इसको भी मारूंगा अभी इनके घरवालों को लगा कि यह क्या बोल रहे पहले कुछ भी समयज में नहीं आया तभी एक रिष्टदार ने बोला कि इसको बुखार किसी नेगटिव एनर्जी के वज़े से आया है अभी परिवार वाले बिल्गुल समझी नहीं पा रहे थे कि होस्पिटल में जाएं या किसी बाबा के पास जाएं तो डॉक्टर क्या करता है कहता है कि यह सब mentally disturbed होने के वज़े से हो रहा है दिमाग इसके बुखार जो है इसके दिमाग तक पहुच रहा है तो डॉक्टर क्या करता है इंजेक्शन इंजेक्शन सब कुछ लगाता है और लगाने के बाद अपने केविन में चला जाता है यह लोग को बोलता है आप लोग ज़्यादा यहाँ पर भीड़बार मत करो थोड़ा सी रिलेक्स करने दो तो सब लोग भारश ले आते हैं उनकी माता जी लेकिन वहीं बैठी रहती है उनकी माता जी और उनकी कोई बहन थी शायद उनकी मौसी थी अमित की वह बैठी हुई थी अभी वह दोनों बैठी हुई थी लेकिन अमित अपने ना जो फिंगर्स होते हैं उनको बार बार के देखने के लिए करक्या रहा है तो वो हाथ के पास गई वो नोच रहा तो उन्होंने सुचा हाथ को उठा के पेट पर रख देती हूं मतलब नीचे गिर जाएगा वना चोटोड लग जाएगी यह जैसे उसके हाथ को टच करती है वैसे ही अमीत उनका गला पकड़ लेता है अभी मौसी को चिलाने लगी भाई गला पकड़ लेगा कोई ऐसे तो दर्द भी होगा उनकी माच पड़ाने कोशिस करी छोड़ी ने रहे अमीत फिर अमीत ने जब अपनी आखे खोली तो लिटरली जो यह ब्लैक कलर की गोल हमारी बिंदी होती है जो हमारी रेटीना है वो पूरी वाइट वो उपर चड़ गई पूरी आखे वाइट भाई तब इनको समझ में आया कि कुछ तो नेगटिब प्रभाव है यह सभी बाबाओं के पास गए कहीं से भी अराम नहीं मिल रहा है सभी तांत्रिकों के पास गए जितने भी ओजा जो बता रहे जहां बता रह करता तार वहां जाता है हर मंगलवार तो उसकी बड़े से बड़ी मनोकामना पूरूण हो जाती है यह भी गए वहां जैसे प्रांगण में जैसे इन्होंने कदम रखा अमीत जो था जैसे कि जब हम पटाके जलाते हैं जो चर्खी जलाते हैं जब गोल-गोल घूमती है वै कि अब俺 بstatुत॥ हुँ जैने के वज़े से वहां जाकि शिदह अंदर गुच गया कि जैसी अंदर सक्वाक्राइस Ondra सब्सक्राइब को अभी नॉर्मल कि अमीत जो घातों हुआ प्रुज़्य को शिर्स trailers कमilles थे उनसे बातचित करी गई उन्होंने बताया कि अमित्यों पर कोई नेगटिव एनरजी है जो किसे परेशान कर रही है इनके माता पिता ने कुछ भी पूछने की ज्यादा कोशिश नहीं करी बस यहीं बोला कि आपके के हाथ जोड़के निवेदन है हमारे बेटे को पहले ज अब हनुमान जी है आप उन्हीं की अरदास लगाओ यह सुच्छ चलो थोड़ा सा बाहर ले चलिए कुछ नास्ता वास्ता करवा देते हैं यह क्या करते हैं मंदिर से उसको उठाते हैं कंदे पे घात रखवाते हैं उसके पिता जी और अपने जो मित्र सखा थे सबके साथ तो बाहर निकलते हैं अभी क्या था जैसे ही मंदिर से बाहर निकलता है वैसे ही नेगटिव एनरजी का प्रभाव धे धेरे शुरू हो जाता है इसके बोड़ी का अपने लगती है अभी क्योंकि हरुमान चलिशा का पार्ट बहुत अत्यादी किसने सुन रखा था तो इतन समझ जाते हैं बोलते हैं बाहर तो नहीं ले जा सकते हैं अंदर ही लेके चलते हैं यह क्या करते हैं अपने बेटे को फिर से अंदर जाके महीं बिठा देते हैं और बाहर से कुछ लाके उसे खिला देते हैं अभी तो फिर मंद जी से बात चीत होती है कि इसको तो हम घर भी 24-21 ऐसे ही पार्ट ओकरने लगा जैसे जैसे तीसरा दिन बीता और तीसरा दिन सब लोग मंदिर में थे तीसरा दिन सुरू हो जाता है तीसरे दुबहे अमित को अभी काफी अच्छा फील हो रहा था बुखार-ुखार सब उतर चुका था वो क्या करता है कि अभी सोपार्ट क तो अमित को उस चीज से हटाने के लिए उसने एनरजी पूरी ले लिए अभी अमीत बिल्कुल भिहारा नहीं लगातार पाट करता गया और एन्ट टाइम तीसरे दिन की शाम तक अमित अपने घर गया उसके अंदर हनुमान जी की सारी शक्तियां समाई तो गई क्यक्कि उसको नेगटिवीटी से लड़ना था उसने सच्छे मन से सोग पाट किये हनुमान जी के और उसे हनुमान जी की वो दिव्य शक्ति प्राप्त और उसने कभी भी इसका दूर प्योग नहीं किया नहीं कहीं प्रियोग किया जब जरुत पढ़ती तभी प्रियोग करता ऐसा नहीं के शक्ति मिलने के बाद दरबार लगा के बैठ हिया या अपनी शक्ति का प्रतर्शन करना कुछ भी नहीं हनुमान जी की किरपा हुई उसने सही प्रयोग किया और आज के टाइम पर बड़े से बड़े नेगटिविटी भी उसको तच तक नहीं कर सकती है यह हमारे हनुमान जी का शक्ती, पावर और उनका प्यार तो आप भी बाला जी और हनुमान जी से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करना मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जैस याराम